नमस्कार मैं हूं माया माया अच प्रफेक्ट रसोई में आप सभी का स्वागत है आज हमारी प्रफेक्ट रसोई में हम बनाने जा रहे हैं लाल टमाटर की चटनी आप सभी ने लसून प्यास देनी है इनकी चिटनी तो खोग है लेकिन लाल टमाटर की चिटनी का स्वाल सबसे अलग होता है और हमारे बताये गए तरीके से आप चिटनी बनाएंगे तो खाने का स्वाल डबर हो जाएगा तो जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और देखिए प्रफेक्ट उसोई के प्रफेक्ट वीडियोज तो लाल टमाटर जिटनी बनाने के लिए हैं जो सामान चाहिए वो देखते हैं सबसे पहले हम लाल टमाटर लेंगे अच्छते दोलिया इनको हमने साल्ट माटर लिए हैं परसा कट कर देंगे सबी टमाटरो के हमने कट कर दिया है अब चलो इनको इनके लिए गरम पानी लिखेंगे इन टमाटर डालेंगे इन टमाटर अचितरे इसमें आसानी होगी कि इसमें छिली के आराम से निकास केंगे इन टमाटरों हम दो मिन्ट के लिए डग के रखतेंगे अब देखिए हमारे टमाटर बोईल हो गए है अब इनके लिए अब आराम से दिर दे इनके अलिकल कैसे इसे सिल्की तारेंगे यार आराम से निकल जाएंगे अब इन टमाटरों के रफले से छोचे टुकडे कर लेंगे अब अब मारे टमाटर ठंडे हो गए हैं अब इनको हम मिक्स में डाल के इसको दरदरा सा पीस लेंगे अब टमाटर हमने पीस लिया है अब अब हम नाएंगे टमाटर की चप्टी चिटनी तो हमने गेच उनकरती हैं अब कड़ाई रख दिया हमने आब इस्में हम बड़े चार चमट केई डाले हैं अब हम टमाटर की चट्पटी चट्री मिलाने के लिए हमने लिए हैं अजवाइन सूंफ और सर्सूंफ के लिए दर्दरे से प्यास काट लिए हैं और चोड़ी टुकड़ों में रसन का पेस्ट बनाए हैं और चोड़े गरह से अद्रप के टुकड़े हैं और एक हमने हरे मेच लिए ज़्स में सर्सों डालती है थोड़ी सी देंग दालें है अब इसमें पेलिक याल दानेगे और साथ में अदर विराल देंगे करेंगे ये रेसिपी आपको बता रहे हैं ये गर्टी गुरू ट्राइड करके देखना बहुत अची दिखेगी और आप इसे अप्रांट के साथ खा सकते हों कि ये प्या दिना ब्राउन हो गया है तो अब इसे हम डालेंगे एक चमस नमक करेंगे दो चमस लाल मिच़े रादी चमस रादी चमस नमक करना। करेंगे अब इसमें हम थोड़ी सी सोंफ एड़ करेंगे इससे पेस्ट बहुत अच्छाता है थोड़ी सी अजवाइन करेंगे थोड़ा सा काला दर्मक भी एड़ करेंगे इससे फ्लेवर गुद अच्छा आता है अब इसमें हम वो टमाटर के जोई डाल देंगे कितनी अच्छी कितनी अच्छी बनी है कितनी अच्छी मेंगा रही है आप वोड़ीजर के लिए इसके हम दो मिंट के लिए हम डखन लगा देंगे अब बवाव कितनी अच्छी बसबु आ रही है मेरा तमन कर रहा है मैं भी खालू इसे इसमें मैं गुड एड़ कर रही हूं आप यह नी भी डाल सकते हो गुड भी डाल सकते हो एकि मेरे गरबार लोगो गुड ही पसंद है तो मैं गुड ही डालूँगी गुल्ड डानने से एकदम शेक्षटी सी क्यार हो जाएगी और हम इसे काम में ले सकते हैं 10 दिन तक 15 दिन तक विप्राव लेंगे अब गुल्ड इसमें मिक्स हो जाएं इसलिए हम दो मिंट के लिए डकल लगा देंगे यह हमारी चिटनी त्यार है आप लीज इसे जरूर बनाईएगा और आप टेस्ट करेंगे खाएंगे तब आपका मन बालबा बनाने का करेगा कि इतनी इच्छी रेसिपी है इनका पानी जल गया है और यह चिटनी ने तेल छोड़ दिया है तो मतलब यह त्यार है अब इनको हम कड़ाई से पार निकाल लेते हैं जो कितनी अच्छी है एक दम गर्गरी मेरे थे मुंँए पानी आ रहा है इसको देख जी कितनी अच्छी बनी है ला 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 ओमाटरी की चट्टी चट्ट्टी चट्ट्नी तो आप ने देखा ला ला टमाटरर की क्टेस अन्याम जबता हूं तो जल्दी सेइस को लाइक की जीए अपनी दोस्तों दोतारों के साथ सेहर that और अगर आपने हमारा अनलो ब्रांटे का वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से देखिए और टमयalay टनी जटनी के साथ अर्लू के प्रांटे का मज़ा दीजिए थैंक्क्यू